हलो फ्रेंट्स इस हफते नाइका का आएपयो आया एंड डाट वस लेकर सूपर सूपर सक्सेस नाइका हैस बीन फांड़ेट बाइए इस वीडियो में समझते हैं तो आप देखें तो नाइका के एक इंडियन बेस ब्रैंड है जो मल्टी ब्यूटी एंड परसनल के प्रोडक मैं स्पेशलाइज करता है और इजनली इस्टैब्लेश हुआ था सिर्फ एकॉमर्स के मोड में बट लेटर उसने समझ में आया कि भाई ओमनी चैनल भी क्रियेट करना है तो इट सेट अप वेरियर से डिटेल आउटलेट्स इन मैनी मेट्रोपॉलिटन सिटीज अक्रॉस द अब बॉन पॉइंट फाइव मिलियन विजिट इसमें मिलता है परमत इन टरम्स आफ कन्वर्जन्स यह बोलता है कि इसका ब्रांड ऐसा है कि लोग को पता है कि नाइका मीन्स सम्टीं की एक्सपाईरी डेट को मिटा के दूसरा इक्सपाईरी डेट नहीं डाला जाएगा नाइका का खुद का ब्लॉग है जहां पर आपको आपको पता चलेगा कि नाइका क्यों प्रोड़क्ट्स एक्स और प्रोड़क्ट्स य को रेकमेंड कर रहा है तो ब्यूटी लाइज इन आई जो भी होल्ड़ ग्लूबल ब्यूटी इंडस्ट्रियास डेवर हापन तो वैडिंग या फंशन में या जस्ट एक क्विक लाइट लेयर ला चाहते हैं और आपके पास ओनलाइन स्टोर्स हैं जहापे आपके जैसे बहुत सारे और लोग हैं जो सिमिलर प्रोड़क्स को सर्च कर रहे हैं व्लॉग्स हैं जहापे आपका एक्स्पिरियंस लोग शेयर कर रहें तो यहीं आपके लिए ऐसा स्टार्टप आईडिया आपको समझना हुगा कि मिस फालगुनी नायर ने ऐसा क्या किया लाइका का यूनीक पाट यह है कि वो ई-commerce भी है लस्वो अमनी चैनल भी है मतलब उसका इक इसका टीपिकल Pantaloons या Big Bazaar जैसा Outlets भी है, so we realized that in order to give our customers a really holistic beauty experience, we had to build a physical retail distribution Naika का कौन का। Competitors है, Fab India and Fab India has been in the news for wrong reasons, purple.com Sephora, FashionU Fabelli, Flipkart but Naika ने अपने एक unique space बना दिया, Naika का नाम कहाँ से आया, from the Sanskrit word Naika, which means one in the spotlight 2020 में उन्होंने 100 crores का fund raise किया था, from Steadview Capital का offline store formats है Naika looks और Naika on-trends 3500 products from 650 brands, this is the kind of depth which Naika has on its platform, इनोने फिर अपना खुद का प्लाइबल प्लाइबल प्रोडाक्स भी क्रेट किया in the bath and body care category as in कि इस नोट लेक अन लाक में, it is Naika branded soap या Naika branded skin lotion, ये अपने risk पे contract manufacturing कराके, उसको अपने brand पे बिचने है कजीना कैफ के साथ उन्होंने टाइब किया एंड एक Sephora store में जब वो घुसी थी तब Miss Falguni नायाड ने ये Naika account को idea मिला था Naika sells like 25 products in every 60 seconds it has 3 lakh products across 1500 branch and Femina के साथ उन्हेंने collaborate करके Naika.com Femina beauty awards किया था, इन उन्हें जानवी कपूर को ले के आए and then the first order placed on Naika was in October 2012 on the occasion of Dashera and it also supports Nadhi Kalhi foundation by Mahindra as part of CSR क्यों है Naika इतना attractive इतना बड़ा business क्यों बना दिया गया है इसको 2012 में इत वस founded by the former investment banker Falguni Nair raised 20 crores from various family offices then 60 crores from TVS capital लतुल निशार्द, दली पाठक, हरीश मारिवाला of Mariko fame and then 100 crores from Max India मुझाल family office, योगेश, महनसर्या and Harish मारिवाला इनका online portal में 80,000 products from 700 brands है and then 2016-17 में 200 crores का revenue था क्या है Naika का USP सीधा brand से खरेता है no it's not like a marketplace तो ये inventory carry करते है अपने books पे इससे उनको high commission में मिलता है total control होता है and they do not provide discounts themselves brands को discount देना पड़ता है in the process Naika का commission कमनी होता है and then they give a fast delivery because women अगर offline store जाने की जाने की जाएगा online shopping करना चाहा रही है तो उसको fast delivery उसके लिए बहुत बढ़ा criteria तो वो नई का insure करता है and funding massive इन्होंने race किया है across all borders and of course being from an IIM इंदाबाद background and investment banking background and creating a niche in a space like beauty जो omnipresence है हर Indian lady and in fact हर Indian gents को भी आज के date में in some way or the other cosmetics चाहिए इसका IP आप देखिए ना 1085 से 1125 पर शेर पर आया था 81.8 टाइमस इसको बिड मिला retail 2.3 टाइमस QIB 92.2 टाइमस and HNI 112.5 टाइमस friends D2C ब्रांड्स वाले जी consumers के यह जो start-ups है D2C हो गया direct to consumer so that in itself like is a fantastic fantastic business model and I'm very very bullish about this model not necessarily about this stock in particular because हो सकते है यह ओवर प्राइस हो only depending on the listing कि क्या होगा gray market premium के साब से तो 500 plus का इसका premium था let's see how this turns out but अगर आप entrepreneur बनना चाहते हैं तो सोचिए इस दिर्शा में कि आप एक निश कैसे create कर सकते हैं how can you become a naika.com and create your own history in this world thank you so much for watching this video all the best